नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube channel PAHADI BHAIYA में। तो दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं माँ ज्वाला देवी टेंपल। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे माँ ज्वाला देवी मंदिर, जो कि himachal pradesh के कांगड़ा जिले में स्थित है, <clears throat> जिसका निर्माण राजा भूमि चंद्र ने किया था और बाद में सन 1835 में राजा रंजीत सिंह ने इस मंदिर का निर्माण कार्य पूर्ण कराया। तो दोस्तों, यहाँ पर किसी पिंडी या जो है मूर्ति के रूप में माता की पूजा नहीं होती है। यहाँ पर जो पूजा होती है वो पृथ्वी से निकली निकलने वाली नौ ज्वालाओं की पूजा होती है। इस मंदिर के प्रांगण में एक बड़ा सा घंटा भी स्थापित है, जो कि नेपाल के राजा द्वारा स्थापित की गई थी। तो दोस्तों, ये कहानी बहुत पुरानी है। जिस वक्त राजा अकबर का शासन हुआ करता था भारत में, उस वक्त जो है माँ का एक बहुत ही भक्त हुआ करता था, जिसका नाम था ध्यानो भगत। तो एक बार ध्यानो भगत अपने साथ अनेक श्रद्धालुओं को लेके माँ के दर्शन के लिए हिमाचल जिला के कांगड़ा, हिमाचल के कांगड़ा जिले की ओर प्रस्थान कर रहे थे। तो दिल्ली में राजा अकबर के सिपाहियों ने उन्हें देखा और उन्हें जो है राजा अकबर के दरबार में प्रस्तुत किया गया। तो वहां पर राजा अकबर द्वारा उनसे पूछा गया कि इतने सारे जनता के साथ आप लोग कहाँ जा रहे हैं, क्या आपका मकसद है? तो ध्यानो भगत ने राजा अकबर को अपना मकसद और माँ के दर्शन हेतु जा रहे हैं तो बताया उन्होंने। तो उनने जो है माँ की महिमा का भी वर्णन किया राजा अकबर से। तो राजा अकबर ने सोचा कि यार एक बार जो है माँ के और इस भक्त की जो है परीक्षा क्यों ना ली जाए। तो राजा अकबर ने ध्यानो भगत के घोड़े का गला काट दिया और ध्यानो भगत से कहा कि अब तुम अपनी माँ से ये बोलो कि इसका गर्दन वापस जोड़ा के इसे फिर से जिंदा कर दे। तो ध्यानो भगत जो है थोड़ा सोच में पड़ा। उसके बाद उसने राजा अकबर से करीब एक महीने का समय मांगा और एक महीने का समय मांगने के बाद उससे उसने राजा अकबर से विनती की कि वो एक महीने तक घोड़े की गर्दन और धड़ को जो है किसी भी प्रकार की दवाइयों और लेप का प्रयोग न करे, इसे जैसे का तैसे रहने दें एक महीने तक। तो राजा अकबर ने उसकी बात मान ली। तत्पश्चात ध्यानो भगत जो है माँ के दरबार के लिए निकले। जब वो माँ के दरबार में पहुंचे तो उन्होंने माँ के दरबार में पूजा अर्चना की, प्रार्थना की और उसने माँ से विनती की, पर उस चीज का माँ को कोई भी जो है प्रभाव नहीं पड़ा। अंत में ध्यानो भगत ने अपनी तलवार से अपने ही धड़ से अपना गला अलग करके माँ के चरणों में स्थापित कर दिया।
तो ये सब देख के माँ प्रसन्न हुई और साक्षात ही ध्यानो भगत को दर्शन दिए और उसके बाद ध्यानो भगत का सर भी उनके धड़ से चिपकाया और साथ ही उनके घोड़े का भी धड़ जो है सही किया, चिपकाया सर। तो ये सब देख के जब पता चला राजा अकबर को कि उसका घोड़ा वापस ज़िंदा हो गया है तो राजा अकबर आश्चर्यचकित हो गया और उसने जो है कुछ सिपाहियों की टुकड़ी लेके माँ की दरबार की ओर प्रस्थान किया। रास्ते में उसके मन में फिर से विचार आया कि एक बार फिर से वो माँ की परीक्षा ले। तो उसने अपने सिपाहियों से बड़े बड़े लोहे के मोटे मोटे कढ़ाइयों द्वारा नौ ज्वालाओं को ढकने का आदेश दिया। जब उनके सिपाहियों ने जो है मोटी मोटी लोहे की कढ़ाइयों द्वारा नौ के नौ ज्वालाओं को जो है ढक दिया गया तो माँ ने फिर से जो है उन लोहे की कढ़ाइयों में छेद करके वापस कढ़ाइयों से ऊपर आ गई। तो उसके बाद फिर से जो है राजा अकबर ने एक बार फिर से अपने सिपाहियों को आदेश दिया कि वो पास में जितने भी नदियाँ हैं, नहरें हैं, सबका पानी जो है मंदिर के प्रांगण की ओर लौटा दे। राजा का आदेश सुनकर राजा के सिपाहियों ने फिर से वैसा ही किया। सारा कुछ पानी, नदी, नहरें जितने भी थी, उसका पानी मंदिर की प्रांगण की ओर लगा दिया। परंतु माँ की शक्ति के आगे राजा की एक भी न चली। तो वो मंदिर में जो है पानी के ऊपर से भी जो है माँ की ज्वालाएँ जलती रही। ये सब देख के राजा अकबर जो है नतमस्तक हो गए वहाँ पर माँ की महिमा के आगे। तो उन्होंने जो है माँ को प्रणाम किया और नंगे पाँव ही माँ की मंदिर में जाके माँ के दर्शन किए। और उस वक्त राजा अकबर ने 50 किलो सोने का छत्तर माँ को अर्पित किया था, जो कि माँ के जो है, माँ को जो है वो सोने का छत्तर है कि माँ जो है राजा अकबर से संतुष्ट नहीं थी, रुष्ट हो चुकी थी। तो माँ ने उस सोने के छत्तर को एक अलग ही प्रकार के धातु में परिवर्तित कर दिया, जिस धातु का आज के वैज्ञानिक भी पता नहीं लगा पाए हैं कि ये कौन से धातु में परिवर्तित हो गया, जो कि आज भी रखा है मंदिर में ही। तो दोस्तों, आज की वीडियो यहीं तक। अगर वीडियो पसंद आई आप लोगों को तो एक बार लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।